नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और आज के वीडियो में दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं, आज हमारे साथ है Pulsar N250 अपने न्यू रेसिंग रेड कलर में। और बताना चाहूंगा, इससे पहले मैंने आज तक इस बाइक का इस कलर में कोई भी बाइक का रिव्यू नहीं किया है। और वाकई में दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं वीडियो में देखने में भी आपको ये कलर इस बाइक पे बहुत ही प्रीमियम सा नजर आ रहा है। तो वीडियो में दोस्तों आप आज इस बाइक के मिलने वाले इसके सभी Features के बारे में जानने वाले हो। इस बाइक का हमारे जमशेदपुर का On Road Price क्या है इसकी जानकारी मिल जाएगी। इस बाइक में आपको सिंगल राइड में सिटी में कितना Mileage मिलेगा, हाईवे में 85 किलोमीटर पर आवर के स्पीड में कितना Mileage मिलेगा, और आप अगर इस बाइक को हाईवे में 100 किलोमीटर पर आवर के स्पीड में राइड करते हैं तो इस स्पीड में आपको इस बाइक में कितना Mileage मिल सकता है इसकी जानकारी मिल जाएगी। और आप अगर इस बाइक को फाइनेंस में लेना चाहते हैं तो मिनिमम कितना Down Payment करना होगा, हर महीने EMI कितना पे करना होगा, इन सभी चीज़ों के बारे में भी आपको जानकारी मिलने वाली है। तो चलिए दोस्तों यहाँ से वीडियो की शुरुआत करते हैं। एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Gear Update में। और बताना चाहूंगा आज के वीडियो के लिए मैं आया हूँ NewWave Bajaj में। शोरूम का एड्रेस और कॉन्टैक्ट नंबर आपके स्क्रीन पर नजर आ रहा है। अगर आप दोस्तों Pulsar N250 इस बाइक को लेना चाहते हैं तो बताना चाहूँगा इस बाइक में आपको एक ही वेरिएंट मिलता है और इस बाइक का हमारे जमशेदपुर का On Road Price है one lakh eighty four thousand four hundred eighty three rupees. और आप सभी जानते हैं कि इस बाइक में आपको डुअल चैनल ABS मिल जाता है। साथ ही दोस्तों बाइक के कलर ऑप्शन की बात करें तो Pulsar N250 में आपको टोटल तीन कलर ऑप्शन मिलता है। आपके स्क्रीन पर अभी आप जो कलर देख रहे हैं यह है इसका रेसिंग रेड कलर, और इसी के साथ इसमें आपको एक ब्लैक और एक पर्ल वाइट कलर मिल जाता है। अगर आप इस बाइक को फाइनेंस में लेना चाहते हैं तो हमारे जमशेदपुर के बजाज फाइनेंस से आप इस बाइक को 31,999 के Down Payment पे फाइनेंस भी करा सकते हैं। अगर आप 24 मंथ EMI पे लेते हैं तो आपको हर मंथ पे करना होगा seven thousand six hundred seventy rupees. Thirty six month EMI पे लेने के लिए आपको हर मंथ पे करना होगा five thousand five hundred forty six rupees और 48 मंथ EMI पे लेने के लिए आपको हर मंथ पे करना होगा four thousand four hundred ninety eight rupees. और अब बात करते हैं इस बाइक के सबसे खास चीज़ बाइक के इंजन के बारे में। और आप सभी जानते हैं कि इस बाइक में आपको 250 सीसी का four stroke two valve single cylinder oil cooled engine मिलता है, जिसमें आपको मैक्सिमम पावर 24.5 PS का पावर और मैक्सिमम टॉर्क 21.5 Nm का टॉर्क मिलता है, जिसके साथ इस बाइक के फ्यूल सप्लाई सिस्टम में फ्यूल इंजेक्शन सिस्टम और बाइक के ट्रांसमिशन में आपको 5 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ बाइक में आपको असिस्ट स्लीपर क्लच मिल जाता है। और बाइक में आप देख रहे हैं आपको किक स्टार्ट नहीं मिलता है, इस बाइक में आपको सिर्फ सेल्फ स्टार्ट मिल जाता है। और आपकी जानकारी के लिए बताना चाहूँगा कि बाइक में आपको ट्रैक्शन कंट्रोल भी मिलता है। और Mileage की बात करें तो बताना चाहूँगा कि अगर आप इस बाइक को इको स्पीड में मतलब 50, 55 या 60 तक के स्पीड में अगर सिटी के अंदर राइड करते हैं सिंगल राइड में, तो मेरा मानना है कि हमारे जमशेदपुर सिटी के अंदर जब मैंने इस बाइक का Mileage टेस्ट किया था तो मुझे 40 प्लस का Mileage देखने को मिला था। अगर आपने इस वीडियो को नहीं देखा तो देख लीजिएगा, लिंक आपको मैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स और इन स्क्रीन में लिंक दे दूंगा। तो मेरा मानना है कि अगर आप किसी ऐसे शहर में रहते हैं जहां बहुत ज़्यादा ट्रैफिक होता है तो वहां पर आपको इस बाइक में पहले दिन से 32 से लेकर 36 के बीच में Mileage जरूर देखने को मिलेगा। और आपको यह भी बताना चाहूँगा कि मैं इस बाइक का एक 85 किलोमीटर पर आवर के स्पीड में Highway Mileage Test और एक 100 किलोमीटर पर आवर के स्पीड में इस बाइक का Highway Mileage Test कर चुका हूँ। इन दोनों वीडियो को भी अगर आप देखना चाहते हैं तो इनका लिंक भी मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स और एंड स्क्रीन में लिंक दे दूंगा। जब भी आपके पास समय होगा वीडियो जरूर देखेगा। साथ ही दोस्तों बता दूं कि अगर आप Pulsar N250 इस बाइक को लेते हैं तो बाइक में आपको राइड करने के लिए तीन मोड मिल जाते हैं। आप इस बाइक को रोड मोड में, रेन मोड में और ऑफ रोड मोड में राइड कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों अब हम बाइक के मिलने वाले इसके सभी Features की बात करते हैं जल्दी से। आप सभी देख रहे हैं कि इस बाइक का जो रियर वे मिरर है आपको काफ़ी स्टाइलिश सा ब्लैक फिनिश में मिलता है। हेडलैम्प की तरफ आएंगे तो आप देखेंगे वुल्फ के शेप में आपको काफ़ी एग्रेसिव से दिखने वाला इस बाइक का हेडलैम्प नजर आएगा। और आप जान रहे हैं इसके हेडलैम्प में आपको प्रोजेक्टर एलईडी हेडलैम्प मिलता है और ऊपर में आई शेप में एलईडी पोजीशन लाइट मिलता है। अगर मैं की को ऑन करता हूँ तो आप देखिए ऑन होने के बाद ये आपको कुछ इस तरह का नजर आएगा। साथ ही इस एलईडी पोजीशन लाइट के ठीक ऊपर एक ग्राफिक है जिसमें व्हाइट एंड रेड कलर आपको नजर आएगा। टर्न सिग्नल इंडिकेटर पे ध्यान देंगे तो आप देखेंगे काफ़ी स्लीक्स है और इसमें आपको एलईडी मिलता है। इसे भी ऑन करते हैं तो ऑन होने के बाद आपको ये कुछ इस तरह का नजर आएगा। और आप देख रहे हैं ये बहुत ज़्यादा फ्लेक्सिबल नहीं है और आप सभी जानते हैं कि इस बाइक में अभी तक आपको हज़ार्ड स्विच नहीं दिया गया है। तो टर्न सिग्नल इंडिकेटर को बंद कर देता हूँ और सस्पेंशन की तरफ आते हैं तो आप देख रहे हैं इस बाइक में आपको 37 एम एम डाया का यूएसडी फॉर्क मिलता है गोल्डन कलर का, जिससे ये देखने में काफ़ी प्रीमियम सा लगता है। और साइड में आप देख रहे हैं यहाँ पर एक रिफ्लेक्टर भी लगा है। मडगार्ड पे ध्यान देंगे तो आप देख रहे हैं इस बाइक का जो मडगार्ड है आपको डुअल टोन में मिल रहा है। ऊपर की तरफ में आप देख रहे हैं इसमें बॉडी कलर से रेड कलर को पेंट किया गया है और इसके साइड का जो रियर वाला पार्ट है आप देख रहे हैं वो मैट ब्लैक प्लास्टिक मटेरियल का है। और यहाँ पर आप देखिए आपको डुअल चैनल एबीएस एक स्टिकर में लगा हुआ मिलता है। इस बाइक के अलॉय व्हील पे ध्यान देंगे तो आप देखेंगे बाइक में आपको 17 इंच का काफ़ी स्पोर्टी सा अलॉय व्हील मिलता है जिसमें रिम टेप भी लगा है। और इसके फ्रंट में व्हील पे मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर आपको 110/70 सेक्शन का आप देख रहे हैं ट्यूबलेस टायर और इसके फ्रंट ब्रेक में 300 mm का पेटल डिस्क मिल जाता है। और आप सभी जान रहे हैं कि इस बाइक में आपको डुअल चैनल एबीएस मिलता है। और आप कंसोल पे ध्यान देते हो तो आप सभी जानते हैं कि इस बाइक में आपको फुल डिजिटल कंसोल के साथ ब्लूटूथ कनेक्टिविटी मिलता है, जिसमें आप call alert, miss call alert, SMS alert और फोन बैटरी लेवल देख पाते हैं। कहां पर इस जगह पे ध्यान दीजिएगा, मैं की को बंद करके ऑन करता हूं, आप देखिए आपको नजर आया। इसी के साथ यहाँ पर आप देख रहे हैं इसमें आप नेविगेशन भी देख पाएंगे। इस तरफ मैं एक बार फिर से बंद करके ऑन करता हूँ, आप देखिए आप देख पा रहे हैं। उसके बाद ऊपर में आप आरपीएम देख पाएंगे, टाइम देख पाएंगे, साइड स्टैंड इंडिकेटर है, यहाँ पर फ्यूल गेज है, गियर इंडिकेटर है, ऑडोमीटर है, अभी बाइक रोड मोड में है और यहाँ सेटिंग है। और डिस्प्ले को यूज़ करने के लिए लेफ्ट साइड के हैंडल बार में आप देख रहे हैं यहाँ मोड बटन, अगर मैं इसे प्रेस करता हूँ एक बार तो आप देखिए एक बार प्रेस करने पे आप इस बाइक में सबसे पहले तो I F E instant fuel economy देख पाएंगे ऑडोमीटर का। उसके बाद मैं प्रेस करता हूँ तो आप देखिए ट्रिप ए का एवरेज फ्यूल इकोनॉमी देख पाएंगे। फिर प्रेस करूँगा आप ट्रिप बी का एवरेज फ्यूल इकोनॉमी देख पाएंगे। फिर से प्रेस कर रहा हूँ तो देखिए यहाँ वार्निंग शो कर रहा है, कुछ आएगा तो वार्निंग में इंटर करने के लिए है। और एक बार फिर से प्रेस करता हूँ तो आप देखिए सेटिंग में जाने का ऑप्शन आ गया। तो इंटर सेटिंग मतलब कि अब मैं इस मोड बटन को लॉन्ग प्रेस करता हूँ तो आप देखिए आप सेटिंग के अंदर चल जाएंगे डिस्प्ले में। और यहाँ पर आप अब देखिए आप ब्लूटूथ ऑन दिखा रहा है, यहाँ से ऑन ऑफ कर सकते हैं। इसी के साथ डीटीएस इसका सर्विस होने में अभी कितना किलोमीटर बाकी है वो शो कर रहा है। साथ ही यहाँ से आप टाइम वगैरह भी सेट कर पाएंगे। और वापस एग्जिट में आके मोड बटन को अगर मैं लॉन्ग प्रेस करता हूँ तो आप सेटिंग से फिर से बाहर आ जाएंगे। आपने देखा मैं बाहर आ गया हूँ। और अब रोड मोड को रेन मोड में लाने के लिए मुझे इस बटन को डबल प्रेस करना होगा। आप देखिए मैं डबल प्रेस कर रहा हूँ, अब देखिए ये रेन मोड में आ गया। अब रेन से ऑफ रोड मोड में जाना है तो फिर से मुझे इस मोड बटन को डबल प्रेस करना है। आप देखिए ये ऑफ रोड में आ गया। तो इस तरह से आप मोड को चेंज करके बाइक को राइड कर पाएंगे। और यहाँ साइड में काफ़ी सारे इंडिकेटर है, जैसे कि यहाँ न्यूट्रल इंडिकेटर है, ये चेक ऑयल इंडिकेटर है। इसके बाद यहीं पर आप देखिए आपको हाई बीम इंडिकेटर मिल रहा है और ऊपर में इसका लेफ्ट साइड का टर्न सिग्नल इंडिकेटर, इधर में राइट साइड का turn signal indicator, traction control indicator, ABS indicator और माल फंक्शन इंडिकेटर आपको मिल जाता है। राइट साइड के हैंडल बार में आएंगे तो आप सभी जान रहे हैं कि इस बाइक में आपको यहाँ पर engine kill switch, headlamp on off switch और सेल्फ मिल रहा है। और लेफ्ट साइड के हैंडल बार में आपको integrated high beam, low beam, pass switch के साथ mode button, turn signal indicator switch और हॉर्न मिल जाता है। और बाइक के दोस्तों की पे ध्यान देंगे तो आप देखेंगे इस बाइक में आपको काफ़ी अच्छी क्वालिटी का वेव की मिल जाता है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। और इस बाइक का जो फ्यूल टैंक कैप है आप देख रहे हैं आपको ब्लैक फिनिश में मिल रहा है, जिसमें ई ट्वेंटी का स्टिकर लगा है। और ये जो फ्यूल टैंक कैप है आप देखिए इस बाइक के टैंक के साथ अटैच है। और बताना चाहूँगा इस टैंक का ऊपर वाला पार्ट आपको कंप्लीट मेटल का मिलता है। साथ ही आप देख रहे हैं इस बाइक में आपको काफ़ी मस्कुलर लुक मिलता है इस फ्यूल टैंक में, क्योंकि इसमें आप देख रहे हैं काफ़ी बड़े साइज का एक टैंक कॉल भी लगा हुआ मिल रहा है। ऊपर की तरफ देखेंगे टैंक कॉल में तो आप देख रहे हैं यहाँ पर पल्सर डार्क क्रोम में आपको थ्री डी में लगा मिलता है। साथ ही आप देख पा रहे हैं इसमें जो ग्राफिक है इसमें काफ़ी सारे कलर को ऑप्शन को यूज़ किया गया है। नीचे टैंक कॉल पे आप देखेंगे यहाँ पर मैरून कलर के पेंट के ऊपर व्हाइट स्टिकर है और ऊपर वाला फ्यूल टैंक आप देख रहे हैं आपको रेड कलर के पेंट के साथ मिल रहा है और इसमें व्हाइट एंड मैरून कलर का ग्राफिक नजर आएगा। और साइड में देखेंगे यहाँ पर आपको ग्रे कलर के ग्राफिक के ऊपर व्हाइट एंड मैरून कलर में आपको 250 लिखा मिलता है, जिससे इस बाइक के फ्यूल टैंक को एक काफ़ी अच्छा लुक मिलता है। और बताना चाहूँगा इस फ्यूल टैंक में आपको 14 लीटर कैपेसिटी मिल जाता है। और फ्यूल टैंक कैप को लॉक करने के लिए बस आपको इसे प्रेस करने की ज़रूरत है। आप देखिए ये बहुत ही आसानी से लॉक हो जाता है। और आप देख रहे हैं टैंक के ठीक ऊपर यहाँ पर आपको यूएसबी मोबाइल चार्जिंग सॉकेट भी मिलता है। इस बाइक के सीट पे दोस्तों ध्यान देंगे तो आप देखेंगे इस बाइक का सीट आपको काफ़ी स्पोर्टी सा नजर आएगा, क्योंकि आप देख रहे हैं ये टू पीस में आपको मिल रहा है। और पीले वाले सीट में आप देख रहे हैं यहाँ पर पल्सर आपको लिखा नजर आएगा। और सीट में जो फॉर्म यूज किया गया है ये दोस्तों आप देख रहे हैं काफ़ी सॉफ्ट है। तो सिटी और हाईवे दोनों में राइड करते समय आपको राइडर वाला सीट बहुत ही कंफर्टेबल महसूस होगा। और बताना चाहूंगा इस बाइक का सीट हाइट 800 mm रखा गया है। तो मेरा मानना है कि अगर आपका हाइट 5 फीट 5 इंच होगा या उससे थोड़ा ऊपर होता तो आप इस बाइक को लेके बहुत ही आराम से राइड कर पाएंगे। टेल लाइट पैनल पे भी आप देख रहे हैं इसमें आपको ग्राफिक के साथ ऊपर की तरफ में N250 लिखा गया है। और इस बाइक का जो आप ग्रैब बार देख रहे हैं आपको काफ़ी स्पोर्टी सा स्प्लिट ग्रैब बार मिल जाता है। साथ ही टेल लैंप पे ध्यान देंगे तो आप देख रहे हैं इस बाइक में आपको स्प्लिट एलईडी टेल लैंप मिलता है, जिसे इस बाइक को रियर से देखने में काफ़ी यूनिक सा नज़र आता है। और यहाँ पर आप देख रहे हैं इसमें एक सपोर्ट है टेल लैंप के ठीक नीचे जो मेटल का है, और ये सपोर्ट दे रहा है इस बाइक के नंबर प्लेट के लिए। और इसके ठीक ऊपर एक रिफ्लेक्टर और रिफ्लेक्टर के ठीक नीचे एक लाइट है जो नंबर प्लेट के ऊपर लाइट फोकस करता है। और रियर में भी आपको काफ़ी स्लीक सा एलईडी टर्न सिग्नल इंडिकेटर मिलता है और ये यहाँ भी आप देख रहे हैं फ्लेक्सिबल नहीं है। बाइक के रियर सस्पेंशन पे दोस्तों ध्यान देंगे तो आप देख रहे हैं इसमें आपको मोनोशॉक ऑब्जर्वर मिल रहा है और आप इसे अपने हिसाब से दोस्तों एडजस्ट कर सकते हैं। रियर टायर के सामने की तरफ में आपको एक प्लास्टिक मटेरियल का मडगार्ड लगा हुआ मिल रहा है और रियर टायर के पीछे की तरफ आप देख रहे हैं काफ़ी बड़े साइज़ का एक आपको टायर हगर लगा हुआ मिलता है। और रियर में भी आप देख रहे हैं 17 इंच के व्हील में आपको रिम टेप लगा हुआ मिल रहा है। और यहाँ पर रियर में आपको 140 बाई 70 सेक्शन का ट्यूबलेस टायर मिलता है। और रियर ब्रेक में आप देखेंगे यहाँ पर आपको 230 mm का डिस्क ब्रेक मिल जाता है। और एग्जॉस्ट पे ध्यान देंगे तो आप देखेंगे इस बाइक में आपको डुअल बैरल काफ़ी कॉम्पैक्ट सा एग्जॉस्ट मिलता है। और आपको दिखाना चाहूँगा कि इसका जो ये पीछे वाला ब्लैक पार्ट है ये भी मेटल का है और ये साइड में जो सिल्वर वाला पार्ट है ये भी आपको मेटल का मिलता है। तो चलिए शोरूम के अंदर ही सही एक बार मैं आपको बाइक का एग्जॉस्ट सुनाता हूँ बाइक स्टार्ट करके। इस बाइक में आप देख रहे हैं आपको कंपनी फिटेड लेग गार्ड मिलता है, इसी के ठीक सामने हॉर्न है और इंजन के ठीक नीचे आपको काफ़ी स्पोर्टी सा एक इंजन काउल लगा हुआ मिल रहा है जिसमें ग्लॉसी रेड पेंट किया गया। और नीचे वाले पार्ट पे ध्यान देंगे तो आप देखेंगे यहाँ मैट ब्लैक फिनिश का प्लास्टिक है जिसमें व्हाइट एंड मैरून कलर का आपको ग्राफिक लगा हुआ मिलता है। और ध्यान देंगे अगर आप इस बाइक के राइडर वाले फुटरेस्ट पे तो आप देखेंगे इसका जो क्वालिटी है काफ़ी अच्छा रखा गया है। यहाँ पर रबड़ का ग्रिप है और ब्रेक पैडल पे भी आप देख रहे हैं एक रबड़ का ग्रिप है। और पिलियन वाले फुटरेस्ट पे देखेंगे तो आप देखेंगे ये आपको कास्ट आयरन मटेरियल का मिलता है। है तो क्वालिटी इसका भी दोस्तों काफ़ी अच्छा, मगर यहाँ पर रबड़ का ग्रिप आपको नहीं मिलता है। साथ ही आपको नज़र आ रहा है इस बाइक में आपको काफ़ी अच्छी क्वालिटी का साड़ी गार्ड मिलता है, मगर आप देख रहे हैं यहाँ पर लेडीज़ फुटरेस्ट नहीं है। और बाइक में आपको प्लास्टिक मटेरियल का हाफ अपर चेन कवर मिलता है। अगर आप इसका गियर लीवर देखेंगे तो आप देख रहे हैं आपको कुछ इस तरह का मिलता है। और आपकी सेफ्टी के लिए इस बाइक में आपको साइड स्टैंड इंजन का टप स्विच भी मिल जाता है। और इस बाइक में आपको 165 mm का ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है और बाइक का जो कर्व वेट है 164 केजी है। और अपने सेगमेंट में जिस प्राइस रेंज में दोस्तों आपको ये बाइक मिलता है, मेरी माने तो ये बाइक एक वैल्यू फॉर मनी बाइक है। बस एक छोटी सी कमी महसूस होती है कि अभी तक बाइक में आपको सिर्फ हज़ार स्विच नहीं मिला है। और इसके अलावा देखा जाए तो बाइक में लगभग आपको हर चीज़ मिल जाती है। और आप सभी जानते हैं कि जब आप इस बाइक को राइड करेंगे तो राइड करने के बाद आपको महसूस होगा कि इस बाइक में जो आपको 250 सीसी का इंजन मिलता है, इससे आपको बहुत ही ज़बरदस्त पावर और बाइक राइड करते समय आपको बहुत ही स्मूथ महसूस होता है। तो इस बाइक को आप सिंगल यूज़ कर सकते हैं, दोस्तों के साथ घूमने के लिए, लॉन्ग राइड पे जाने के लिए, टूर करने के लिए यूज़ कर पाएंगे। तो आप अगर जमशेदपुर इसके आसपास से हैं और इस बाइक का टेस्ट राइड या फिर इसे परचेज करना चाहते हैं एक अच्छे ऑफर में, तो आप आ जाइए NewWave Bajaj में। शोरूम का एड्रेस और कॉन्टैक्ट नंबर आपके स्क्रीन पर नजर आ रहा है। साथ ही मुझे और मेरे चैनल को सपोर्ट करने के लिए वीडियो को लाइक करके शेयर करें और चैनल में नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल में कर दीजिएगा ताकि इसी तरह के और नए वीडियो आप तक पहुंच सके।